दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड से ईएमआई बना के आसानी से amazon एप्लीकेशन से यहां पर शॉपिंग कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, अक्सर आपने सुना होगा कि क्रेडिट कार्ड से आप ईएमआई पे सामान तो खरीद सकते हैं, लेकिन जो आपका डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड है उससे आप ईएमआई पर सामान नहीं ले सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी होता क्या है कि हमें, हम चाहते हैं कि आसान किस्तों में सामान खरीदे, खरीद कर हर महीने थोड़ा-थोड़ा पैसा देकर कोई सा भी बड़ा सामान खरीद सकें। तो कैसे आपको debit card emi पर amazon से सामान खरीदना है, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, तभी आप समझ पाएंगे कि कैसे आपको debit card emi से सामान खरीदना है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar tech. तो चलिए दोस्तों, चलते हैं डायरेक्टली अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर और आपको step by step complete details बताते हैं।
दोस्तों amazon से debit card emi पर प्रोडक्ट लेने के लिए आपको सबसे पहले यहां पर अपने amazon एप्लीकेशन को लॉगिन करना होगा अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से जो आपका बैंक में लिंक है। तो जैसे आप यहां पर लॉगिन करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको यहां पर सर्च करना होगा debit card emi और जैसे आप यहां पर debit card emi search करेंगे आपके सामने amazon डेबिट emi आएगा ऑप्शंस, तो आपको क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन-कौन से बैंक अभी debit card emi की फैसिलिटी दे रहे हैं। तो आपको यहाँ पर बैंक के नाम दिख जाएंगे, जैसे एचडीएफसी बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक है, कोटक महिंद्रा बैंक है, एक्सिस बैंक है, एसबीआई बैंक है और यहाँ पर फेडरल बैंक है। तो अभी फिलहाल debit card emi अगर आपका इन बैंकों में अकाउंट है तो आप इजीली यहाँ पर debit card emi पर प्रोडक्ट ले सकते हैं। हो सकता है फ्यूचर में इसके अलावा भी और बैंक यहाँ पर ऐड हो जाए, तो फिलहाल नहीं है। तो अगर आपका इन बैंक में अकाउंट है तो इजीली आप यहाँ पर debit card emi पर सामान ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको एक काम करना है, जैसे आप यहाँ पर जानेंगे कि आपका बैंक लिंक है तो आपको सबसे पहले जो भी बैंक आपका लिंक है, फॉर एग्जांपल मान के चलो आपका एचडीएफसी बैंक है, तो यहाँ पर आपको एक एसएमएस करना होगा अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर से जो आपके बैंक में लिंक है। तो आपको एक एसएमएस क्या करना है, माई एचडीएफसी आपको कैपिटल लेटर में लिखना है और उसको आपको सेंड करना है 5676712 पे। और अगर आपका आईसीआईसीआई बैंक में अकाउंट है तो आपको यहाँ पर एसएमएस करना होगा DCEMI space और आपको लास्ट के 4 डिजिट आपको लिखने पड़ेंगे अपने डेबिट कार्ड के, एटीएम कार्ड के, और उसके बाद आपको सेंड करना है 5676766 पे। तो यहाँ पर जो भी process है आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, तो आपको वो फॉलो कर लेना है। चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले एसएमएस कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे कि हमारा आईसीआईसीआई बैंक में अकाउंट है और हमने एसएमएस किया और 5 मिनट के अंदर अंदर हमें रिप्लाई भी मिल चुका है, और जिसमें हमें यहाँ पर बताया जा रहा है dear customer you are eligible for a pre approved loan of 48,000 on your debit card, यानी कि हमारे डेबिट कार्ड पर 48,000 रुपये तक का हम सामान ले सकते हैं। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले eligibility चेक कर लेनी है कि आपको यहाँ पर जो है डेबिट कार्ड ईएमआई पर प्रोडक्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा। अब दोस्तों हो सकता है कि आपको तुरंत मैसेज ना आए तो आपको 24 घंटे का वेट कर लेना है। फिर भी अगर आपको एसएमएस नहीं आता है it means कि आपको यहाँ पर ईएमआई पर कोई भी सामान नहीं मिलने वाला है। और दोस्तों एक बात मैं आपको और बता दूं, दोस्तों बहुत सारे दोस्तों का सवाल होता है कि अगर उनके पास डेबिट कार्ड ईएमआई का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप उनको कैसे अप्लाई करना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये आपका बैंक डिसाइड करता है कि आपको डेबिट कार्ड ईएमआई देना है नहीं देना है, क्योंकि अगर आपके बैंक अकाउंट में ठीक ठाक बैलेंस मेंटेन होता है तो आपका बैंक आपको ज़रूर यहाँ पर आपको डेबिट कार्ड ईएमआई का ऑप्शन देगा। लेकिन अगर आपके अकाउंट में बैलेंस ही नहीं रहेगा तो बिल्कुल भी आपका बैंक आपको डेबिट कार्ड ईएमआई का ऑप्शन नहीं देगा, क्योंकि बैंक को भी ट्रस्ट आपके ऊपर होना चाहिए। इसलिए आपके अकाउंट में ठीक ठाक बैलेंस मेंटेन होना चाहिए, तभी आपको यहाँ पर डेबिट कार्ड ईएमआई का ऑप्शन मिल जाएगा। अब दोस्तों अगले स्टेप की बात कर लेते हैं। अब आपको सबसे पहले amazon पे यहाँ पर सबसे ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिएगा my account है, आपको my account में जाना होगा। और जैसे आप यहाँ पर जाएंगे उसके बाद दोस्तों amazon पे में आपको यहाँ पर मैनेज पेमेंट ऑप्शंस में क्लिक करना होगा। और जैसे ही आप यहाँ पर मैनेज पेमेंट ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपका जो भी एड्रेस है आपको यहाँ पर दिख जाएगा। आपको नीचे आना है और आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड को लिंक करना है। तो आपको सिंपल यहाँ पर ऐड ए पेमेंट मेथड पे क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको add a credit card debit card पे क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपको जो भी आपका कार्ड पर नाम है आपको यहाँ पर नेम टाइप करना होगा, फुल नेम। उसके बाद दोस्तों आपको कार्ड नंबर टाइप करना होगा, जो भी एक्सपायरी मंथ और ईयर है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। और उसके बाद आपको यहाँ पर अपने कार्ड को सबसे पहले ऐड करना होगा। जब दोस्तों आपका यहाँ पर कार्ड ऐड हो जाएगा तो आपको भी कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपका कार्ड दिख जाएगा, जो कि मेरी तरह यहाँ पर आपको दिख रहा है कि दो मैंने यहाँ पर अपने डेबिट कार्ड यहाँ पर अटैच करे हैं, ऐड करे हैं। तो आपका भी यहाँ पर कार्ड इस तरीके से सक्सेसफुल ऐड हो जाएगा। उसके बाद हम क्लिक करते हैं होम पेज पे और उसके बाद दोस्तों आपको सिंपल जिस भी प्रोडक्ट को आपको खरीदना है आपको यहाँ पर सर्च करना होगा। चलिए जैसे मैं यहाँ पर जो है एक स्मार्टफोन सर्च कर लेता हूँ और मैंने यहाँ पर जो है स्मार्टफोन सर्च किया और जैसे मैं करता हूँ उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत सारे स्मार्टफोन हैं जिसमें कि हम जो है इजीली बाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों हम किसी भी एक फ़ोन को ले लेते हैं और आपको बाई करके दिखाते हैं। अब हम यहाँ पर Redmi 9A को बाई कर लेते हैं। आपको क्लिक करना होगा प्रोडक्ट के ऊपर और जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि क्या आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिल रहा है डेबिट कार्ड ईएमआई का या नहीं मिल रहा है। आप यहाँ पर देख पाएंगे ईएमआई ऑप्शंस, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। और जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डेबिट कार्ड ईएमआई आपको दिख रहा है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने दो अपने डेबिट कार्ड को ऐड किया हुआ है, इसलिए यहाँ पर दो मेरे दिखा रहा है बैंक। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, पहले आपको समझना होगा कि सबसे पहले HDFC bank का डेबिट कार्ड यहाँ पर जो है प्रोसेसिंग फीस एक रुपये ले रहा है और आप देख सकते हैं कि इंटरेस्ट रेट कितना है आपको यहाँ पर दिख जाएगा। और इसके अलावा दोस्तों आईसीआईसीआई बैंक यहाँ पर नाइन्टी नाइन रुपीज़ यहाँ पर ले रहा है, यानी कि उसका आधा। तो और यहाँ पर इंटरेस्ट रेट भी देख सकते हैं लगभग दोनों के सेम है, लेकिन आईसीआईसीआई बैंक में प्रोसेसिंग फ़ीस कम है आधी और यहाँ पर दुगनी फीस है एचडीएफसी बैंक में। तो सबसे पहले दोस्तों आप अपने हिसाब से यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप नो कॉस्ट ईएमआई में खरीदना चाहते हैं सामान को, यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आपको किसी भी इंटरेस्ट नहीं देना है, तो आप यहाँ पर इसको ऑन करेंगे। तो अगर आपका ऑफर चल रहा होगा उस टाइम पे डेबिट कार्ड ईएमआई का amazon में, तो आपको यहाँ पर आपका डेबिट कार्ड दिख जाएगा। अदरवाइज आपको इसी तरीके से इसको खरीदना होगा। चलिए दोस्तों हम इसको बैक कर लेते हैं और जैसे ही हमने बैक किया अब हमको समझ में आ गया है कि हमारे डेबिट कार्ड पर ईएमआई मिल रहा है। तो चलिए हम यहाँ पर बाई कर लेते हैं और जैसे ही हमने यहाँ पर बाई किया उसके बाद आपका जो भी एड्रेस है आपको यहाँ पर दिख जाएगा। और चाहे तो आप यहाँ पर एक नया एड्रेस ऐड कर सकते हैं, डिलीवर this address करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपके सामने आपका डेबिट कार्ड आ जाएगा। उसके बाद पूछ रहा है कि आपका जो है डेबिट कार्ड का सीवीवी नंबर क्या है, जो कि आपके डेबिट कार्ड के पीछे लिखा रहेगा, तो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। अब दोस्तों हमने यहाँ पर अपना डेबिट कार्ड का सीवीवी नंबर एंटर कर लिया है और उसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि आपको फुल पेमेंट करनी है या ईएमआई में करना है। तो यहाँ पर देखिएगा पे इन फुल आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर बता रहा है कि अगर आप यहाँ पर ईएमआई में पे करेंगे तो आपको तेईस सौ पचानवे रुपये पर महीने के हिसाब से तीन महीने तक आपको पेमेंट करना होगा। तो आपको जितने भी महीने की ईएमआई बनानी है आप अपने हिसाब से यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप जो है बारह मंथ की करते हैं तो आपको छः सौ पैंतीस रुपये पर मंथ के हिसाब से यहाँ पर पे करना पड़ेगा। और दोस्तों यहाँ पर जैसे मैं मान के चलता हूँ कि तीन महीने मुझे सारा का सारा पेमेंट करना है, तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सात हज़ार एक सौ छियासी रुपये मुझे पेमेंट करना होगा, यानी कि मेरा सात हज़ार का फ़ोन था और एक सौ छियासी रुपये मुझे एक्स्ट्रा यहाँ पर पे करना पड़ रहा है इंटरेस्ट रेट, और साथ साथ में जो भी वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ यहाँ पर चार्ज है, प्रोसेसिंग फीस है, वो मुझे पे करना पड़ेगा। अब दोस्तों पेमेंट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपके अकाउंट में इतना बैलेंस होना चाहिए, यानी कि आपके अकाउंट में करीबन करीबन सात हज़ार से ऊपर बैलेंस होना चाहिए जितने का आप प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, तभी आप इस प्रोडक्ट को खरीद पाएंगे, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम आएगी। तो यहाँ पर होता क्या है कि जब भी आप ईएमआई बनाते हैं तो सबसे पहले आपके बैंक अकाउंट से पूरा का पूरा पैसा कट जाता है, यानी कि जितना भी आपका प्रोडक्ट होता है, सामान होता है, जैसे कि मेरा सात हज़ार का मोबाइल था तो पूरे के पूरे सात हज़ार डेबिट होंगे। उसके बाद दोस्तों होगा क्या कि कुछ देर बाद हमारे अकाउंट में पूरा का पूरा पैसा वापस आ जाएगा। और उसके बाद होगा यूं कि उसके बाद डायरेक्टली जो है जितना भी मेरा ईएमआई था वो मेरा यहाँ पर कटेगा, यानी कि तेईस सौ पचानवे रुपये प्लस वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ मेरा प्रोसेसिंग फीस है, तो उसको दोनों को प्लस करने के बाद यहाँ पर मेरा अमाउंट जो है उतना कट जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा हमने जो है तीन महीने की अपनी जो है ईएमआई बनाई है। उसके बाद हम नीचे आएंगे, कंटिन्यू करेंगे और जैसे ही आप यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं उसके बाद आपके सामने दोबारा से आपका एड्रेस आएगा, यूज़ this address करेंगे, दोबारा से आपको यहाँ पर जो है ऑर्डर को कंफर्म करना होगा। तो सिंपली आप एक बार दोबारा चेक कर लें कि आपका कितना यहाँ पर पैसा कट रहा है, आप यहाँ पर देख लेंगे।
उसके बाद आप यहाँ पर place your order and pay पे क्लिक करेंगे और जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपसे पूछता है कि आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर क्या है, तो आपको यहाँ पर जो है अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर टाइप करना होगा। चलिए दोस्तों यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर बता रहा है H D F C bank and Amazon के अकाउंट में आपका नंबर सेम सेम होना चाहिए। यहाँ पर हम उस नंबर को टाइप कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर टिक करेंगे और उसके बाद हम यहाँ से इसको कंटिन्यू कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर बैंक की तरफ से एक ओटीपी आता है, वन टाइम पासवर्ड, तो उस वन टाइम पासवर्ड को आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे और जैसे आप यहाँ पर फिल करते हैं उसके बाद सबमिट कर देंगे और उसके बाद आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। और उसके बाद आसानी से आप जो है debit card emi पर जो है ऑर्डर इस तरीके से कर सकते हैं।
I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आप amazon एप्लीकेशन का यूज़ करके आसानी से debit card emi पर कोई भी सामान खरीद सकते हैं। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों, दोस्तों को ज़रूर शेयर करना। और अगर आपका कोई सवाल है, क्वेश्चन है, तो आप कमेंट कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना।